Hello my friends, welcome to my channel gardeningathome. और आज मैं आप लोगों से कुछ ऐसी चीज़ें शेयर करने वाली हूँ जो हम लोग अक्सर गलतियाँ करते हैं अपने समर में, जिससे हमारे प्लांट्स बहुत ही डैमेज होते हैं। तो अपने terracegarden के भी कुछ ब्लूम आप लोगों से शेयर करूँगी साथ ही में। तो चलिए देखते हैं और बिल्कुल टॉपिक पूरा देखिएगा और लास्ट तक बने रहिएगा। और मेरे चैनल पर न्यू है तो इसे सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और पुराने हैं व्यूवर्स तो हमारे बिल्कुल लाइक शेयर और कमेंट करिएगा। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, हमारे जो समर हैं, समर में अक्सर कई सारे व्यूवर्स हैं जिनकी ये क्वेश्चंस होते हैं कि उनके प्लांट्स डैमेज हो रहे हैं, ख़राब हो जाते हैं। हमारे पेरेनियल प्लांट्स में बिल्कुल फंगस की प्रॉब्लम हो जाती है और वो बिल्कुल सूख जाते हैं। बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं, फेस करनी पड़ती हैं हमें गर्मियों के दौरान। ऐसा विंटर्स में नहीं होता है और बरसात में तो हमारे प्लांट्स बिल्कुल खिलखिला जाते हैं। तो कुछ गलतियाँ हमारे बरसात में भी होती हैं, तो वो रेनी सीज़न आने पे मैं आप लोगों को एक नेक्स्ट वीडियो बना कर दूँगी। समर में हम लोग अक्सर क्या गलतियाँ करते हैं वो आज मैं आप लोगों से शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए फटाफट से शेयर करते हैं। फर्स्ट टॉपिक है कि बिल्कुल हम लोग अपने प्लांट्स को थोड़ा सा शेडी एरिया प्रोवाइड कराना चाहते हैं ताकि उनमें सीधी धूप ना लगे। और इसके लिए हम लोग अपने टेरेस पे, अपने गार्डन में ग्रीन नेट का जो है वो अरेंजमेंट करते हैं। ग्रीन नेट हमारे प्लांट्स को काफ़ी हद तक कूल रखता है और बचाता है, पर ग्रीन नेट भी आप लोगों को बिल्कुल उनकी थिकनेस और थिननेस देख के लेनी है। बहुत ज़्यादा मोटा अगर आप ग्रीन नेट ले लेते हैं तो वो भी बहुत ही प्रॉब्लम क्रिएट करता है। देखिए बिल्कुल अगर ज़्यादा आप थिन थिन लगाते हैं ना तो उनसे एयर सर्कुलेशन बना रहता है हमारे प्लांट में, हमारे प्लांट्स बिल्कुल हेल्दी रहते हैं। एयर सर्कुलेशन उनमें बहुत ही ज़रूरी है और हवा धूप सब छन के आना बहुत ही ज़रूरी है। तो ग्रीन नेट जो भी आप लीजिए उनकी जो थिकनेस और थिननेस है वो आप बिल्कुल आ, सही देख कर लीजिएगा कि आपके गार्डन और आपकी जो टेम्परेचर है आपके एरिया में वो कैसा है, आपके एरिया में टेम्परेचर, उस टेम्परेचर को देखते हुए लीजिएगा। जैसे बहुत सारी जगह बहुत ज़्यादा गर्मियाँ होती हैं, स्पेशली राजस्थान और इस साइड के एरिया में, तो वहाँ पे आप थोड़ा सा थिक भी ले सकते हैं। और अगर आपका जो एरिया है जैसे थोड़ा सा आ, हमारे उत्तराखंड वगैरह के साइड साइड में, तो वहाँ की जो एरिया है वहाँ पे रात में हमारे काफ़ी ठंडा ठंडक होती है, तो रातें अभी भी ठंडी होती है गर्मियों में भी, तो वहाँ की जो ग्रीन नेट की जो थिकनेस है वो थोड़ी सी हमारी कम भी रहेगी तो चलेगा। तो बिल्कुल अपने एरिया के अकॉर्डिंग आप अपनी थिकनेस और थिननेस वो आप देख के ही बिल्कुल करिएगा। और ऐसा नहीं है कि हमने कहा कि अपने प्लांट को हमें थोड़ा सा कूल रखना है, ग्रीन नेट वगैरह लगाना है, तो आप ग्रीन नेट की जगह आपने उसे किसी भी चीज़ से कवर कर दिया। बहुत लोग उसे टिन के नीचे रख देते हैं। लोहे के टिन होते हैं, बहुत ज़्यादा गर्मी में धूप से वो झुल बिल्कुल गर्म हो जाते हैं और उससे हमारे प्लांट जो है वो झुलसने लगते हैं। तो ये चीज़ का ध्यान रखिएगा, हमको एकदम उनको शेड में नहीं रख देना है अपने प्लांट्स को। उनको हमें धूप और छाँव और हवा सारी चीज़ें प्रोवाइड करनी है। इसके लिए ग्रीन नेट जो है वो काफ़ी अच्छा ऑप्शन होता है। कोई पॉलीथिन भी बहुत लोग लगा देते हैं या फिर त्रिपाल वगैरह लगा देते हैं, मोटे मोटे त्रिपाल उनके पास रखे रहते हैं। तो लोग सोचते हैं कि लाओ इसी से अपने प्लांट को ढक देते हैं, कवर कर देते हैं अपना टेरेस, और उससे भी हमारे प्लांट बिल्कुल छाँव में हो जाएँगे। इस तरीके से सोच के वो ये सारी चीज़ें यूज़ कर लेते हैं। तो आपको ये सारी चीज़ें नहीं यूज़ करनी है, इस बात का ध्यान रखिएगा। और ग्रीन नेट की जो थिकनेस और थिननेस है वो अपने एरिया के अकॉर्डिंग आप ज़रूर से देख के ही अपने गार्डन में इन्वॉल्व करिएगा। तो ये हमारा पहला टॉपिक है और ये चीज़ें आप लोगों को देख के करनी है। दूसरी चीज़ें हैं वाटरिंग। वाटरिंग पे ऑलरेडी मैंने अपना वीडियो शेयर किया हुआ है हमारे वाटरिंग शेड्यूल पे, तो वो चीज़ वो वीडियो भी आप ज़रूर देखिएगा कि आपका वाटरिंग शेड्यूल कैसा है। और जब भी आप अपने प्लांट को वाटरिंग करें तो इस बात का ध्यान रखिए कि पानी वो नीचे ड्रेनेज होल से निकलना ज़रूरी है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ आपने ऊपर ऊपर से गीला कर दिया और हो गया। तो जो भी वाटरिंग आप कर रहे हैं तो पानी पूरा ऐसा नहीं है कि देखिए हमारे जो पेरेनियल प्लांट हैं वो काफ़ी उनकी जो जड़ें हैं वो मज़बूत हो जाती हैं, बिल्कुल थिक हो जाते हैं हमारे बिल्कुल जड़ें जो हैं वो काफ़ी। इसीलिए हम लोग फरवरी के महीनों में अक्सर ये चीज़ें करते हैं कि हम लोग अपने प्लांट को रिचार्ज करते हैं, फर्टिलाइज़ करते हैं, उनकी रूट बॉन्डिंग वगैरह भी हम उनकी क्लियर करते हैं और ताकि उनमें पानी जो है वो अच्छे से उनकी जड़ों तक मिले। तो आप पानी जब भी दीजिए तो एक बार आप पाइप लेके यहाँ से लेके वहाँ तक आप पानी दीजिए और उलट के फिर से आपको पानी देना है। इससे क्या होगा, पानी आपने एक बार गमले में भर दिया, वो धीरे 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 प्लांटर नीचे तक सक करेगा और जब तक आप पूरे यहाँ तक आप पहुँचेंगे तो वो नीचे तक सक कर लेगा और आप उसमें दोबारा से पानी भर दीजिए, पूरी जड़ को पानी मिलेगा। ये गलती आप मत करिए कि बस आपने ऊपर ऊपर पानी दे दिया और छोड़ दिया और आपने सोचा कि हाँ मैंने तो पानी दे दिया है और प्लांट सर्वाइव कर जाएँगे और पूरी गर्मी ईज़िली चल जाएँगे। तो ये गलतियाँ हम करते हैं कि पानी देते हैं पर उनकी ज़रूरत के अकॉर्डिंग हम पानी नहीं देते हैं। तो पानी कितना देना है, किस प्लांट को कैसे देना है, मेरा वाटरिंग शेड्यूल आप देख सकते हैं और वहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। वहाँ पे मैंने काफ़ी डिटेल में ये चीज़ें शेयर की हैं वाटरिंग पे। तो ये चीज़ आप ज़रूर करिएगा, अपना वाटरिंग जो है वो बिल्कुल सही करिएगा अपने प्लांट के अकॉर्डिंग और टाइमिंग भी बहुत ही ज़रूरी है। टाइमिंग का भी ध्यान रखिएगा, धूप में बिल्कुल भी अपने।
देखिए, गलतियाँ लोग कर देते हैं, जब टाइम मिलता है पाइप उठाया और पानी सबको देने लगे। तो धूप में आपको पानी नहीं देना है। धूप में पानी देने से बिल्कुल उनमें नीचे तक जब गरम गरम मिट्टी गरम है, एकदम ड्राई है और आपने उसमें पानी डाला, उसमें से बिल्कुल गरम गरम सी वो निकलती है वॉस्प और वो आपके प्लांट को जलाना शुरू कर देती है। तो बिल्कुल धूप में आपको पानी नहीं देना है। अर्ली मॉर्निंग आप दीजिए या फिर इवनिंग में दीजिए चार बजे के बाद। इस तरीके से आपके प्लांट जो हैं वो काफ़ी हेल्दी रहेंगे। आ जाते हैं अडेनियम सामने दिख रहा है तो अडेनियम पे आ जाते हैं। अक्सर गर्मियों में लोग ये सोचते हैं कि हमारे जो अडेनियम है सेकलेंट फैमिली को बिलोंग करते हैं और हम इनको पानी दो दो तीन तीन दिन की गैप में देते हैं। तो बिल्कुल समर में ये काम आपको नहीं करना है। विंटर में आप इनको चार पाँच दिन पानी मत दीजिए, कोई बात नहीं, चल जाएँगे। पर समर में आपको इसमें भी डेली पानी देना है। इतना ऐसा नहीं है कि ये बिना पानी के तीन चार दिन चल जाएँगे। तो ये बात का आप ध्यान रखिएगा। और देखिए हमारे अडेनियम इतनी खूबसूरत से सारे ही ब्लूम कर रहे हैं और कितने सारे बर्ड्स आपको इसमें नज़र आ रहे हैं। ये हमारा वाइट कलर वाला बहुत ही खूबसूरत सा। तो इस तरीके से देखिए इधर भी हमारे अडेनियम जो है वो हमारे समर के बिल्कुल बहुत ही खूबसूरत फ्लावर प्लांट हैं और बहुत ही अच्छी ब्लूमिंग देते हैं। तो इनका भी एक्स्ट्रा केयर हमें अपने समर में ज़रूर करना है। वाटरिंग इसमें आपको रेगुलर करना है। और ऐसा नहीं है कि एकदम आपने इसे धूप में छोड़ दिया कि इनको तो ये डेजर्ट रोज़ हैं और इनको ग्रीन नेट वगैरह की क्या ज़रूरत है, इनको आपने धूप में डायरेक्टली रख दिया। इससे क्या होता है, इनकी लीव्स जो है ना वो बर्न होने लगती हैं, जलने लगती हैं। तो इनको भी ऐसी जगह आप रखिए कि जहाँ इनको आती जाती धूप मिले और ग्रीन नेट रहे। इनको भी देखिए मेरी जो है यहाँ पे इनको धूप भी मिल रही है और ग्रीन नेट के नीचे ही रखे हैं, फिर भी बहुत ही अच्छी ये फ्लावरिंग कर रहे हैं। तो इन सब चीज़ों का ध्यान रखिएगा अपने अडेनियम के ऊपर। और नेक्स्ट आ जाते हैं अपने फर्टिलाइज़र पे। तो फ्रेंड्स, बिल्कुल गर्मियों में आपको गर्म खाद अपने प्लांट में नहीं ऐड करना है। फर्टिलाइज़र पे भी मेरा वीडियो है, मैंने ऑलरेडी ये सारी चीज़ें जैसे गर्मियाँ शुरू हुई एक एक करके मैंने आप लोगों को वीडियो दी है। फर्टिलाइज़र पे भी मैंने आप लोगों को वीडियो बनाकर दिया है कि कौन कौन सी ठंडी खाद है जो आप अपने आ, समर में अपने प्लांट्स को दे सकते हैं। तो वो वीडियो आप देखिए, गर्म खाद आपको नहीं देनी है, कौन सा देना है कौन सा नहीं देना है वो आप वीडियो चेकआउट कर सकते हैं। और फर्टिलाइज़र देने का टाइमिंग भी बिल्कुल सही होना चाहिए, या तो फिर आप अर्ली मॉर्निंग छः से सात बजे तक दे दीजिए और या फिर आप उसे चार से पाँच बजे के बाद दीजिए। गर्म खाद आपको नहीं देना है, ठंडी जो ठंडी वाली खाद होती है वही सब आपको अपने प्लांटर में प्रोवाइड कराना है, अपने प्लांट्स को प्रोवाइड कराना है। इसके साथ फ्रेंड्स आप कुछ एक काम ये भी कर सकते हैं कि मॉर्निंग में जब आप भी पानी दे रहे हैं अपने गार्डन में तो अपनी ग्रीन नेट को पाइप से गीला कर दीजिए, पूरा गीला कर दीजिए। इससे क्या होगा, ये बिल्कुल कूलर का काम करेंगे आपके प्लांट्स के लिए और इनको ठंडक बिल्कुल करके रखेंगे। ये भी काम आप कर सकते हैं अपने प्लांट्स को हेल्दी और बिल्कुल अच्छा बनाने के लिए। तो ये कुछ चीज़ें हैं, अगर आप ये चीज़ें का ध्यान रखते हैं तो आपके प्लांट भी काफ़ी हेल्दी रहते हैं और उनमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती और वो फ्लावरिंग जो है वो आपको पूरे समर काफ़ी खूबसूरत से देंगे, काफ़ी अच्छे से देंगे। तो उम्मीद है फ्रेंड्स आप लोगों को ये टॉपिक ज़रूर पसंद आएगा और आप लोग भी अपने प्लांट्स को हेल्दी, वेल्दी एंड ब्यूटीफुल रखेंगे बिल्कुल ड्यूरिंग समर। तो चलिए इसी के साथ आप लोगों से लेती हूँ विदा और फिर मिलूंगी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ और कोई नए इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए thanks for watching and happy gardening to all of your friends. Bye.